हेलो गैस मैं मैं जूसिदीगी आटोटेक्स माया एन बिलेंडर 3D अनिमेटरी के तब से तो गैस मैं आज आप लोगों के लिए बताऊंगा आटोटेक्स माया के अंदर हम पिलू किस तरीके से बनाते हैं ठीक है और मैं तीन अधर सप्टिस के बारे में भी आज आप लोगों मुंक्त है तो वैसे पहले हम दूसरा होगा हमारा गर्लाए निसमेक्स है सिनम फोडिया लाष्ट होगा में म्लेंडर होगा ठीक है तो में सुपएलो अपनी मックलत को याट कर लेता हूँ क्रीण है हैड कर लिया आप ग्याइज मैं क्या करता हूं दोबारा सेलेक करते हैं एक पार्ड के लिए मैंने क्यूब ले लिया क्योंकी है मैंने है έट प्रुद देदी फौर टेक है then then zero point one then यहां आए ड़क्त के अंदर तो six कर दें ठीक है और मैंने इसकी जो है segment है यहां पर मैंने देती है 20 then 20 काफी है टीक है उसके बार मैं आया गाईस यहां और मैंने कहीं किया fx के अंदर आते हैं गाईस उसके अंदर क्लोथ मिलता है क्लोथ के अंदर गाईस मेरे लिए मिलता है create and क्लोथ मैंने क्लिक किया then control a किया attribute अडिटर खुला अपना ठीक है आटविट अडिटर खुल लिया यह मेरे पास तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा सबसे पहले गाईस मेरे लिए इसकी प्रॉप्टी क्लोज करने होगी ठीक है अपने इसकी ग्रेविटी जो है मेरी ग्रेविटी को आफ कर लिया then हम क्लोथ के अंदर में लिमित आगाईस यहां आप्सें प्रेशर के अंदर मैंने दे दिया प्रेशर 0.5 ठीक है और गाईस मैंने इसको प्रेसर दिया ठीक है then प्ले किया हलके हलके और यहां से फिर शिलूरी शिलूरी लिए गया शिलूरी सबसे रिए जएhandब्रेस किया यहां पर आया है और यहां से लेक किया शियी अथ क्या करते हैं मैंने क्या किया से लेक कि यह ये-लेक्ट इसको select करके delete कर दिया ठीक है मुझे इसकी ज़डूरत थी यह मुझे मिल गया गया एंड गैस आते हैं और मुझे क्या करना है यहां एक जाली है जलो ठीक है और एक टूरूट करो गया यहां इस एज के लिए और प्रैस करते हैं गैस और इसको एक्स्टूर कर लेते हैं शम्तिंग अंदर के लिए और फिर मैं किता हूं थ्रुप्रियस करता हूं यह देखे गाइस मेरा डिजाइनयमन के तयार हो गया ठीक है अब गाइस मुझे बनाना है यही जो है मेरा 3Ds Max के अंदर तो मैं किस तरिक टिक है और आते हैं डेवल्य लेते हैं अब गाईज इसको तो से स्केल कर लेते हैं नीचे विए शंदी अग कि अब की फिर गाईज आते हैं मौड़िफाइए कें अधर गया है और हम निहां कि लौप टिक कलॉड्ड लिया यह मेरे पास कि यौट डैन अब ज़ाए अब जय क पर gravity है यह मेरी आफ है टिक है इस तरीकी की यहाँ पर आफ कर लें आप लो टिक और उसके बाद हम करते हैं स्विलेट जो देखिए कि आइसकेप कर दिये और चेक किजिए डबलू से मेरा क्लोब बनके तैयार हो गया देन गाइस आते हैं यहाँ पर और यहाँ पर फूर प्रेस करते हैं और एडिटेबल पॉली फिर आते हैं गैस नहीं हम टूर प्रेस करके हमारे पर जो है इडिग पॉली किया किलिक किया एक यहाँ आते हैं सीरा है यहां डलते हैं इस पर टर्भाइश्मूड ठीक है ओके टर्भाइश्मूड डाल दिया और चेक किया अपने लोग के लिए यह देख इंदर बनाना है और थे दर किस तरी किसे बनाँगा यह मेरे पास क्यूब है ठीक है इसकी लेंथ मैं आप दों को लिए दिखा देता हूं अब्जाइक के अंदर 14 16 एंढ है ठीक है और सिग्मेंट जो है मेरे पास सिग्मेंट है काडिन्ट सिस्टम यह है मिरे बास अब गैसी मिरे पास इसपेर है इसपेर को मुझे जो है इश केल नहीं हो गए है पर गैसी हम पर थोड़ा सा अपोजित रहता है कि यहां पर मुझे इसको कुलाइट करना पड़ेगा मेरी जो इस पर है इस वाली के लिए कुलाइट करना पड़ेगा तभी अपना अफेक्ट दिखाएगा वरना यह एक्ट नहीं दिखाएगा थीक मैं यहां किया थोड़ा सा ठीक है पर्फेट उसके बाद यहां आए अब से थोड़ा सा निची से इसको स्केल किया शम्तिंग ठीक है अब गाइस आया और मैंने के गिए दुनों को सेलेक्ट किया एक साथ और एडिटेपल पॉली कर दिया है जिसे हम कहते है एडिट मोड यहां पर एडिट मोड में आ गए अब मिसमेडिट कर सकता हूं राट क्लिक कर से लेड़ा है क्लोद करू नियांट सबHHH के अंदर इस फ्सके अंदर और और तक है सिरिचें मी क्लो टन ग्λαूलू यह झां पर क्लॉाद कुछक करू ठीक है और पॉल्लाइड है आ रही बीड़ है उसके बड़श के बाद कह करना है कर आदिट पॉली में हैं आवह इंहों ह यहां पर option को select कर लिया मैंने then click करो select हो गए अब मैं आता हूँ गाइस अपने क्लोड के अंदर क्लोड के अंदर मुझे सेट मुझे है सीम दी मैंने यह सीम आगे then अब देखते हैं मैजिक इसका परफेक्ट सुर्य फिर देखते हैं मैजिक ठीक है आये हैं click किया then check का ठीक है अब मुझे इसकी भी जरूरत नहीं और नहीं मुझे इस पर की जरूरत है बस इसकी जरूरत ही वह मैरा लिया बन गया तयार हो गया मेरा अब गया इसको भी परफेक्ट थे के ज सकते हैं गया अपने बेलेंडर चंद के अंहें थे कि इसको भी हम डेलीट अब गयाइस के लिए। ठीक है बेशन figurी से हम सरा बढ़ करते हैं संब करते हैं यह करतेhern्ट करते हैं करते हैं एकक टेंधि objectively कि यौन्ड Cup देन ओके करते हैं और आते हैं मिरे पर जाए देट करते हैं यहां पर राते हैं ऑ unmगे क्पार यहां की wrench कुल्ड करते हैं ओड़कkę के तो थोड़ा सा रोटेट कर लेते हैं वाड़ लिया भी प्रेस करके और यहां पर भी कंट्रोल और किया किलिक किया ठीक है यहां पर बढ़ा है टुंटी ठीक है और आये हमसे पापस फिर मैंने क्या किया यह पर edit मौड में face लिया बॉर्डर लिया देन कलिक किया दैं डेन रफर्स किया ठीक है और ऑफन परेस्ट करने के बाद आये हम इसके अच्टिव गाता है तोड़ा सा और फिक है परिफ्ट हो गया अब गैस चलते हैं हम कि यहां है तेक agency मेरे पास जो है physics फेनल मैंने फिजिक्स फेनल को लिया फिड लगाया फे सिर्फेश्व के अंदर रहते हैं जैस यहां मेरे पास कंशन लास पर जैस जू पर दैन गाइस आया पर इसको फ़ेशरी इसको दी का जिसको पर्हकर वालती स...... हमें हर सब्ड़िस के अंदर को क्लॉज जयोरा ही करना होगा आप उसके बाद आते हैं यहां हमारे पास जो इक मिलती है बेक के ठीच है यहां से हम इसको बेक कर देते हैं ठीक है तो बेक किया अब थोड़ा टेम लेगा गाए तकीडी में पॉस कर देता हूं और गाइस यह मेरा हो गया तयार अब मैं यहां से चलता हूं बैक प्रफेक्ट करते हैं कि हम किस तरीका का मुझे अपना से चाहिए जैस तरीका का भी से तो वैसे उसी तरीक पर आकर डुब जाँगा उस तरीके पर ठीक है और तो आसा और बढ़ाते हैं श्रम तिंग यह तो मुझे यह यह वाली शेप थोड़ी सी अच्छी रगी यह वाली है शौरी कोई बात नहीं के साथ मिटल मौस को डेक कर लेते हैं ठीक है तो फिरिम को सुच करेंगा ठीक है यह ठीक लग रही है यहां मुझे यह ठीक लग रही परफेक्ट मैंने स्टेक्ट किया दैन बैक आया अपने अब्जेक्ट में यहां पर आया मॉडिफाइक के इसको ड्रीड करो दैन अप्लाई करतो इसकी जुरुत है नहीं मुझे अब यहां पर थोड़े सिस्टम रच बढ़ा लेते हैं ठीक है यहां किलेक्ट करते हैं गाइस टीक है डैन यहां प्टीकल पर सरेकर दें और एडिट मोले में आते हैं एडिट मोले में आने के बाद इसको स्लेक कर लेते हैं जो एज है मेरे पास कंट्रोल के साथ मैंने इस पर क्लिक किया मेरी एज स्लेक्ट हो गए उसके बाद गाइस क्या इस एक्स्ट्रूड किया दैन आर प्रेस किया और इसको सारी इसकी लिए स्लेक किया और चेक किया बाहर निकालना हो तो गाइस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और किया और शेयर कीजिए गई सेदर केह पर भी कोई प्रालम आ रही तो मेरा अब भी है उस पर आप जाएं पहाँ पर में लिए कमेंट करें मैं आपके कमेंट का जरूर जबाब दूँगा तो थैक्स पूर बाचिंग और सब्सक्राइब मैं चैनल